एक बार फिर आप सभी दर्शकों का सत्यवनीजबी टीवी में बहुत-बहुत स्वागत है आपका दिन मंगल मैं हूँ सुपरभात आदामनोशकार भदोही जिले की फटा-फट खबरों को लेकर हाजीर हूं मैंनसीर कुरेशी आज रवीवार की खबरों में क्या कुछ है दे भदोही जिले में कोहरे का असर देखने को मिल सकता है सनिवार को ग्रामिल किसी मौसम विभाग ने जारी अपने बुलेटिंग में बताया कि उत्तर परदेश के दूसरे जन्पदों में हलकी बारिश देखे जानी की संभावना है बारिश के चलते भदोही जन्पद में भी आंसिक रूप से बादल देखे जा सकते हैं जिससे तापमान में 2-3 degrees Celsius के बीच गिरावट देखी जा सकती है तापमान के गिरावट से भदोही जिले में सरदी का सितम बढ़ेगा इस दोरान दिन का तापमान 27 वा रात का तापमान 13 डिग्री सेल्चस के आसपास दर्जोनी की संभावना है गिरते तापमान के बीच भदोही जिले के आस्मानों पर हलके कोहरे के हालातों से भी जन्पद वासियों को सामना करना पड़ सकता है गोपिगंज के मिर्जापूर तिर्मोहानी पर जाम के चलते एक बड़ा सड़क हासा हुआ है हासे में मासूम बेटे के साथ मा की जान चली गई है यह हासा सनिवार की रात आट बजे का बताया गया है जहां अपने पती के साथ बाइक से जा रही महिला वह उसका मासूम बच्चा सड़क हासे का सिकार हो गया है मौके पर ही मा बेटे की मौत हो गई है परतेश दर्सियों के मताबिक जाम के चलते यह सड़क हासा हुआ है जंगी गंज के भरतपूर बड़ा गाउनिवासी सुचित सरोज अपनी पत्नी पूनम की बिदाई कराने बाइक से गोपी गंज के जखाओ जवहरपूर अपने ससुलाल गया हुगा था पत्नी की बिदाई कराकर सुचित सरोज बाइक से लोट रहा था जैसे ही गोपी गंज के मिर्जापूर तिर्महानी पर पहुचा तभी एक ट्रक ने पीछे से बाइक में टककर मार दी उनम के गोध में उसका दो वरसी बेटा कृष्णा उर्फ रितिग भी मौजूद था बाइक से गिरते ही मा बेटे ट्रक की जद में आ गए जिससे मौके पर ही दोनों की मौध हो गई वहीं इस हासे में सुचित सरोज बाल बाल बच गया है गोपी गंज के मिर्जापूर तिर्महानी ओवर बिरिज के नीचे हासे के बाद हड़कम मज गया था ओवर बिरिज के पीलर में आवाज आने के चलते ओवर बिरिज पर कई दिनों से काम चल रहा है जिसके चलते वहनों का लोड ओवर बिरिज के नीचे बढ़ गया है यही वज़ा है कि गोपी गंज में दिन भर जाम के हालात बढ़े रहते है जाम के चलते ही बाइक सवार मा बेटे की मौत हुई है हासे के बाद मिर्जापुर तिर्मोहानी पर अफरा तफरी फैल गई थी सूचना मिलते ही पूनम के माईके वाले वा ससुराल से लोग रोते भी लगते पहुच गए थे परजनों के मताबिक पूनम पाच मा के गर्ब से भी थी और आज रभीबार को पती सूचित सरोच के साथ मुंबई जाने वाली थी पूनम अपने माईके गोपी गंज के जखाओं जोहरपुर से अपने पती सूचित सरोच के साथ बाइक से ससुराल जंगी गंज के भरतपूर बड़ा गाओं जा रही थी साथ में दो वर्स का बच्चा कृष्णा उर्फ रितिक भी मुझूद था मिर्जापुर तिर्महानी पर यह हासा हुआ है हासे में मावेटे की मौथ हो गई है उधर हासे के बाद चालक ट्रक लेकर फरार बताया गया है पुलिस ने सौ को कबजे में लेकर पोश्माटा में तू भेज दिया था सुरंग में फसे स्रम वीरों को बचाने के लिए अब भदोही में भी पूजा पाट सुरू हो गई है सुरंग में फसे 41 मजदूरों की जिंदगी बचाने के लिए सनिवार को भदोही तहसील बार एसोचियसन के पूर अध्यच सुर परसाद दिवेदी के निर्थत में तहसील के अधिवक्ताओं ने भगमान को मनाने का काम सुरू कर दिया है भदोही तहसील परिसर के मंदिर में पहुचकर तहसील के अधिवक्ताओं ने सुरंग में फसे स्रम वीरों को बचाने की भगमान से अर्दास की है उत्तरा खंके उत्तरकासी में सिलकवारा बढकोट सुरंग में फसे 41 मजदूरों की जिंदगी के लिए भदोही में परिवार खुद कबजा कर रहा है और हलका लेखपाल मोटी रकम लेकर सरकारी जमीन पर अधिकरमल करने वालों को सरचल दे रहा है कुछ इस तरह की सिकायत की है सुरियामा थाना इलाके के गलेरियापुर निवासी रवी प्रकास स्रीवास्तों ने ग्यानपुर HDM को एक सिकायती पत्र देते हुए रवी प्रकास स्रीवास्तों ने अपने ही ग्राम सभा के परधान परिवार पर आरोप लगाया है कि गाउं की सरकारी जमीन पर कबजा कर अधिकरमल किया जा रहा है खुले आम परधान पत का दुरुपयोग करते हुए सरकारी भूम पर कबजा किया जा रहा है रवी प्रकास स्रीवास्तों ने HDM ग्यानपुर को सिकायती पत्र देते हुए सरकारी भूम पर हुए अतिकरमल को मुक्त कराय जाने की मांग की है भदोही जिले में लगातार जोला चाप डाक्टर मरीजों की जान ले रहे हैं सनिवाल को आवराई के खमरिया में भी चार माह की एक बच्ची डाक्टर के लापरवाही की भेट चल गई है परियनों ने आरोप लगाया की इंजेक्शन लगाने के कुछ ही देर बाद बच्ची की मौथ हो गई है खमरिया के वाड नमबर 13 मधही पुनिवासी सर्वर अली की चार माह की बच्ची की तबियत खराब थी परियन खमरिया मारकेट के प्रलाद बर्नवाल नमग व्यक्टी क्लिनिक पर इलाज के लिए ले गए सर्वर अली का आरोप है की इंजेक्शन लगाते ही चार माह की बच्ची का हाथ पैर काला पड़ गया और घर ले जाते ही उसकी मौथ हो गई मौथ के बाद जब सर्वर अली अपनी मासूम बच्ची के सौ को लेकर क्लिनिक पर पहुचे तो उसके कुछ गुर्गे सर्वर अली को धमकी देने लगे तभी सूचना पर सीओ यूपी सिंग दलबल के साथ मौके पर पहुच कर सर्वर अली से तहरी लेते हुए सौ को पोश्मार्टम के लिए बेज दिया है अवराई के खमरिया मार्केट में क्लिनिक चलाने वाला प्रहलाद नामग व्यक्ति टिकट भी बेजता है अब सवाल यह उड़ता है कि टिकट भी बेजने वाला व्यक्ति कैसे क्लिनिक चला रहा है हलाकि इस संबन में मुक्च घिसा अधिकारी डाक्टर संतोस कुमार चक ने कहा कि क्लिनिक के रजिस्टेशन की जाचकर क्लिनिक संचालक पर कारवाई की जाएगी उधर सरवर अली के बच्ची की मौत के बाद क्लिनिक संचालक के गुर्गे लगातार उसको धमकी दे रहे हैं जिससे सरवर अली वा उसका परिवाद डरावा सहमा हुआ है सरवर अली का कहना है कि लगातार उसे कारवाई न करने की धमकी मिल रही है पुलिस ने चार माह की बच्ची का सौक कबजे में लेकर पोश्माटम हेतू भेज दिया है सीओ और आई उपी सिंग ने कहा कि पोश्माटम रिपोर्ट आने के बाद क्लिनिक संचालक पर मुकदमा दर्ज किया जाएगा जिला वेसक सिचाध कारी सनिवार को एक बार फिर परसेदी विध्याले के निरिच्छल पर निकले तो भारी खामिया देख उनके टेवर तलक हो गए प्यस्से ने विध्याले के पूरे इस टाप का ही बेतन रोग दिया है बियस्से भूपे नरायन सिंग ने सनिवार को भधोही बलाक के पूरे मुडिया प्रात्मिक विद्याले का निरिचन किया है पूरे मुडिया प्रात्मिक विद्याले पर छात्रों की मौजूदगी बेहत खराब रही मात्र 47 पर 36 चात्रों की मौजूदगी मिलने पर बियस्से ने विद्ध्याले के सभी इस्टाब का बेतन रोकने का निर्देश दिया है और जम कर प्रधाना ध्यापक को फटकार लगाई है कोईरावना इलाके के एक किसान ने डीम के मनाही के बावजुद भी खेत में पराली फूग दी किसी ने इस बात की सिकायत पुलिस से कर दी सूचना मिलते ही हलका लेक पाल वा पुलिस मौके पर पहुच गई थी यह मामला है कोईरावना इलाके के बिरवा मार्ग के एक नहर के सबीब का सनिमार की सुबा लगभग साड़े दस बजे खेत में धूधू कर पराली जलने लगी पराली जलाने की सिकायत किसी ने कोईरावना पुलिस से कर दी थी पराली जलाने की सूचना मिलते ही कोईरोना थाने से उपनिरिच्चक प्रमोध यादो वालेखपाल रंजन गुपता मौके पर पहुच गए थे उपनिरिच्चक ने किसान को हिदायत देते हुए मुकदमा दर्ज करने की बात कही है उधर पराली जलाने से गाउं में हर्कम मजग गया था आपको बता दे अभी कुछ दिन पहले ही डीम ने भधूई जिले के किसानों से खेट में पराली न जलाने की अपील की थी रहा था कि अगर कोई किसान पराली जलाते पाया गया तो उसके खिलाप मुकदमा दर्ज किया जाएगा पुरानी रंजिस को लेकर मजदूर युवक की की गई पिटाई के मामले में कुरोणा पुलिस ने दो महिलाओं सहित कुल तीन लोगों पर मुकदमा दर्ज कर लिया है आपको बता दे कि सुक्रवार को कुरोणा थाना इलाके के नगरदा गाउ निवासी दया संकर वर्मा की पत्नी सीता देवी ने बताया था कि उसका बेटा सुबाश मजदूरी कर लवट रहा था तबी पुरानी रंजिस को लेकर कुछ लोगों ने उसकी पिटाई कर दी थी पिटाई से सुबाश के सिर में गंभीर चोटे आई थी आपको बता दे कि इस खबर को सत्यमिर ने परमुक्ता से दिखाया था जहां सनिवार को सीओ ग्यानपूर प्रभात राई मजदूर युवक सुबाश के घर पोचे थे उसके बाद को रोवना पुलिस ने नगरदा निवासी रतने समिस्रा वा उसके माबहन के खिलाब स्थी स्थी अन्य धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है उधर मुकदमा अध्यस दलबल के साथ अचानक बजार में उतर गए सुरच्चा बिवस्ता का जाजा लेते हुए चेकिंग अभ्यान भी चलाया था अचानक भारी पुलिस बल देख बजार में मुझूद कुछ बाइक सवार इधर उधर भागते न जा रहे थाना अध्यस दलबल के साथ सुवंबर को 99 डे घोसित कर दिया है सीम के आदेश का पालन कराने के लिए दुरगागंज पुलिस दलबल के साथ बजार में उतरी थी मौके पर उपनिरिच्चक अखलेज सियादो काश्टेबल परमोत कुमार अजीत कुमार आधी पुलिस करमी मौजूद रहे 21 में सही जूरी सिंग वालिवाल परतियोगता में सिंट थामच से स्कूल की टीम पराजित हुई है सनिवार को गोपिगन के सिंट थामच से स्कूल में यह वालिवाल परतियोगता आयोजित कराई गई थी परतियोक्ता में CBSC वा ICSC द्वारा संचालित भधोही सहित गैर जन्पदों की कुल 12 टीमों ने भात लिया था इस परतियोक्ता का फाइनल रोमांच कारी मैच सेंट खामस इसकूल गोपिगन्ज वा रोहनिया के संबीम इसकूल के बीच हुआ था जहां संबीम इसकूल की टीम बिजेता रही टीम का उत्साफ वर्धन करने यसपी भधोही डाक्टर मिनाक्षी कत्यान भी पहुची थी परतियोक्ता का उधगाटन सीडियो यसवंद कुमार सिंग ने गुबबारा उलाकर किया था परतियोक्ता में बच्चों ने सांस्कृतिक कारकरम भी प्रस्तुत कर आई हुए महमानों का मन मोह लिया इस मौके पर परबंदक सैन अबरहम, प्रधानाचार विंदा सैम, जिला किर्णा अधिकारी, अभिज्यान मालवी, अमर सही जूरी सिंग के परपोत रामिस्वर सिंग आदि मोचूद रहे तेजी से बदलते मौसम के बीच समा सेवियों ने जरुवत मंदों के बीच कंबल वित्रन कारकरम की सुरुगात कर दी है सरीमार को भदोही सहर के और आई रोड हरीरामपुर के एक परतिष्ठान में एक क्यामन जरुवत मंदों के बीच कंबल का वित्रन किया गया कंबल वित्रन कारकरम सिरी 108 बालाजी बागे स्वर हेल्प टर्ष्ट भदोही के सदसों द्वारा आयोजित किया गया था कारकरम के मुकती थी रचपूरा पुलिस चवकी के उपनिरिचक सिवजी सिंग रहे कंबल हाथ लगते ही गरीब जरुवत मंदों के चेहरे खिल गए कारकरम में टर्ष्ट के अजीद दूबे, सुजीद दूबे, सुभं सिंग पमन दूबे आदी मुझूद रहे आंगनबाली केंदर पर हाटकुक योजना के तहस सनिवार को बच्चों के बीच पहुच कर भारती जनता पार्ड़ी के पूर जिलाध्यच हावसला परसाथ पाठक ने गर्मा गरम भोजन परोस कर योजना की सुरुगात की है ज्यानपूर बलाग के रहुनादपूर के आंगनबाली केंदर पर 42 बच्चों को गर्मा गरम भोजन योजना के तहट परोसा गया रहुनादपूर आंगनबाली केंदर पर इस योजना की सुरुगात कर दी गई है जिसका उधगाटन भाजपा के पूर जिलाध्यच हावसला परसाथ पाठक ने किया है योजना की शुरुआत करते हुए हाउसला प्रसाथ पाठक ने कहा कि अब आगनबाडी के तीन से छाव वर्ष के बच्चों को गर्मा गरम बोजन मिलेगा। इस मौके पर आगनबाडी कारकर्ती अंजूतिर पाठी सहित दिनेश पांडे स्यामसंकर तीवारी रामलाल यादो टिंकू सुकला आधी मोचूत रहे। प्रस्मी मिस्रा के नित्त में बच्चों को भरमल पर निकाला गया था। बच्चों को जानकारी भी दी गई। इस मौके पर संदीप वरमा, मीरा परजापती, सुनील कुमार, सक्तिमान, उपाध्या, सुसील उपाध्या आधी मोचूत रहे। खेलकूत को बढ़ावा और ग्रामल बच्चों की परधिवार निकालने के उद्देश को लेकर भारती जनता पार्टी का किसान मोर्चा कबड़ी परतियोक्ता का आयोजन कराएगी। सनिवार को भारती जनता पार्टी के जिला कार्याले ज्यानपूर के जुरई ने एक प्रेशवारता कर जिला ध्याद दीपक मिस्रा ने बताया कि भादोही सहर के चोरी रोड अभियनपूर मैदान में किसान मोर्चा दो दिवसी नमो कबड़ी परतियोक्ता का आयोजन राजेंद्र पाल बगेल आधी मोजूद रहे ज्यानपूर के कासी नरेस राजकिसनात कुत्तर महा बिद्याले में होने वाले कौसल विकास पाठ कर्मो की परिच्छा घोसित कर दी गई है महा बिद्याले के प्राजार प्रोफेसर रमेश चंद यादो ने बताया कि कौसल विकास पाठ कर्मो के इसनातक दिती वा चतुर सिमिस्टर की परिच्छा चार पांच वा च्छा दिशंबर को होगी परिच्छा सुबा 11 बजे से 1 बजे तक चलेगी सांती भंकी आसंका में सनिवार को गोपिगंज पुलिस ने अलग-अलग इलाकों से कुल 11 लोगों का चालान किया है मारपीट जैसे मामलों में 155 वा 117 सोला की कारवाई करते हुए गोपिगंज पुलिस ने कुल 11 लोगों का चालान किया है गोपेगंज कोतवाली के उपनिरिचक राजिंद्र परसाद ने पूरे भगवस से दो, पूरे परताप से एक, इसी तरह उपनिरिचक सुरेंद्र कुमार छत्मी खास से चार, भीकमपुर से दो, इसी तरह चौकी इंचार जंगीगंज ररजी सिंग ने बदलीपुर से दो ल समाधान दिवसों पर फरियादी नहीं पहुच रहे हैं, फरियादी पहुच भी रहे हैं तो उनके मामलो का निस्तारल नहीं हो पा रहा है, सनिमाल को भदोही जिले के अलग-अलग थाना कोतवालियों में समाधान दिवस का आयोजन किया गया था, भदोही जिले के सभी था 12 बजे तक भी कुछ थाना कोतवालियों में लेखपाल राजस निरिच्छक जैसे करमचारी नहीं पहुचे थे जिससे फर्यादियों को भारी मुसीबत का सामना करना पड़ा जिम्मेदारों की लापरवाही वा कामचोरी के चलते भधुही जिले के CSC डीग में प्रधानमंती मार्ती वंद्रा योजना फिसर्डी साबित हो रही है सियम्मों के निरिच्छल में जिम्मेदारों की कामचोरी पकड़ी गई है सनिवार को मुक्चिकिसा अधिकारी डाक्टर संतोस कुमार चक ने CSC डीग का निरिच्छल किया है नॉम्मबर माह में मात्र इस योजना के एक फार्म भरे गए हैं जबकि इस योजना को सफल बनाने के लिए डीग CSC पर तैनाद 5924 आसाओं को यूजर आईडी वा पासवर्ट दिये गए हैं लेकिन एक माह में मात्र एक फार्म भरे गए हैं सियम्मों ने नाराजगी जताते हुए CSC पर तैनाद चिकिसा अधिचक साहित आधा दरजन से अधिक स्वास्त कर्मियों का बेतन अग्रिम आदेश तक रोग दिया है मद्दाता पुनरिचल अवियान का उवजिला निर्वाचन अधिकारी उवजिला अधिकारी कुवर ब्रेंद्र कुमार मौरिया ने निरिचल किया है जहां मद्दे अस्तलो पर बियलो दोरा फार्म 678 के संबन में मद्दाताओं की समस्याओं का समधान किया जा रहा था इसी तरह बियन जैसी मैदान परिसर में ग्यानपुर अधिसासी अधिकारी राजिंद्र दूबे की देखरेक में भी लेखपाल योगेस कुमार बियलो नंद कुमार 361 अजे कुमार 362 अर्विंद कुमार ने फार्म 678 के 25 से अधिक मद्दाताओं के फार्म को दुरिस्त किया गया इस दौरान उपजिला निर्वाचन अधिकारी कुमर बियन कुमार मौर्या ने सभी वियलो को निर्देश देते गए कहा कि निर्धारित समय में मद्दे अस्तलों पर पहुँच कर अधिक से अधिक मद्दाताओं की समस्याओं का समधान करें अब सत्यम न्यूज आपके ब्रिध माता पितावा बच्चों के जन दिन की बधाई भी देगा इसके लिए आप जन दिन की खबरों को हमें भेज सकते हैं आज की खबरे कैसी लगी यह कमेंट कर हमें जरूर बताएं आपका एक कमेंट वा लाइक हमारे टीम का होसला बढ़ खबरों के लिए सत्यम न्यूज को सब्सक्राइब करें